स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel computer facts RBL में। CRPF head constable ministerial ASI steno recruitment 2022 2022 में इसकी जो वैकेंसी है CRPF की आई है। इसके पहले जो है 2016 में इसकी वैकेंसी आई थी, इसकी वैकेंसी लगातार आ रही है। तो इस वैकेंसी में कौन-कौन से लोग भर सकते हैं, इसकी फीस क्या है और इसमें टाइपिंग कैसे तैयार करनी है, एक ही वीडियो में हम सारी डिटेल से बात करने वाले हैं। तो CRPF head constable ministerial ASI steno recruitment 2022। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसमें फीस क्या है। अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस हैं तो आपको सौ रुपये फीस पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एससी एसटी हैं या फिर अदर कैटेगरी ये फीमेल की फीमेल की बात करें तो वहाँ पे जीरो फीस लगेगी। और इसकी जो लास्ट डेट है वो क्या है, इसकी लास्ट डेट है इकतीस, यहाँ पे देख सकते हैं हम हाईलाइट कर देंगे, इकतीस एक दो हज़ार तेईस को आप जो है इसका फॉर्म भर सकते हैं। और पेमेंट की भी लास्ट डेट सेम डेट है इकतीस एक दो हज़ार तेईस। अगर आपने अभी तक फॉर्म को नहीं भरा, भरा हुआ है तो आप फॉर्म को जाके आसानी से भर दीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें एग्जाम की डेट की, तो एग्जाम डेट जो आपकी फरवरी में होगी। देखिए एग्जाम डेट जो है आपकी फरवरी में है, फरवरी में आपका एग्जाम होगा, वो भी 22 से 28 के बीच में होगा। एडमिट कार्ड आपके क्या हो जाएंगे, पंद्रह दो दो हज़ार तेईस में जो है आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं कौन-कौन से जो है लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कितनी इसमें age limit है। तो age limit इसमें कितनी है, तो इसमें मैक्सिमम जो age limit है, मिनिमम age limit है वो है कि 18 साल है, और मैक्सिमम जो age limit है वो कितनी है, 28 है। ठीक, उसके बाद यहाँ पे छूट भी दिया जाएगा, अगर आप ओबीसी एससी एसटी कैटेगरी के हैं तो यहाँ पे आपको छूट भी दिया जाएगा। अगर हम पोस्ट की बात करें तो पोस्ट कितनी है, यहाँ पे चौदह सौ अट्ठावन जो है टोटल पोस्ट है। तो यहाँ पे हेड कांस्टेबल जिसको हम क्या बोलते हैं, एच, एच सी बोलते हैं, उसमें कितनी है, तेरह सौ पंद्रह पोस्टें हैं। और हम जो उसकी बात करें, स्टेनो की बात करें तो स्टेनो में आपकी एसआई में 143 पोस्टें हैं। ठीक, अब इसमें क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे टेन प्लस टू अगर आप पास हैं, यानी कि आप ट्वेल्थ जो है एग्जाम पास हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और अगर बात करें कि इंग्लिश की टाइपिंग कितनी होनी चाहिए, तो इंग्लिश की टाइपिंग यहाँ पे 35 वर्ड जो है पीएम होनी चाहिए, 35 डब्ल्यू पी एम जिसको बोलते हैं। या फिर आपकी हिंदी की जो टाइपिंग है वो कितनी होनी चाहिए, वो 30 डब्ल्यू पी एम होनी चाहिए। इसका मतलब है कि 30 मिनट में आपको जो है एक मिनट में 30 वर्ड टाइप करने होंगे, एक मिनट में 30 वर्ड हिंदी के टाइप करने होंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है और, लिखा हुआ और का मतलब होता है अथवा। कुछ बच्चे कमेंट करते हैं कि यहाँ पे ती-, 35 की इंग्लिश में करनी है और 30 की हिंदी करनी है, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको या तो 35 की स्पीड इंग्लिश में निकालनी है या फिर आपको हिंदी में 30 की स्पीड निकालनी है। अगर आप हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर जुड़ सकते हैं, हम आपको बिल्कुल फ्री में जो है यहाँ पे क्लासेस देने वाले हैं। अब इसके बाद बात करें कि अगर आपको बहुत ज़्यादा डिटेल्स में देखना है तो आप यहाँ पे डिटेल्स नोटिफिकेशंस डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके हम इसी वीडियो में आपको दिखाने वाले ही हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि स्टेनो की बात करें तो उसमें भी टेन प्लस टू है, लेकिन यहाँ पे जो आपका स्टेनो है वो दस मिनट में अस्सी डब्ल्यू पी एम, अस्सी जो है डब्ल्यू पी एम की स्पीड यहाँ पे होनी चाहिए। उसके बाद बात करें तो इसमें जो हाइट, हाइट कितनी, कौन कौन सी पोस्ट है इसमें है और कैसे कैसे जो है यहाँ पे दिया हुआ है कैटेगरी वाइज। तो ओ, जो you are किस मतलब जनरल के देखें तो जनरल की अट्ठारह है स्टेनो वाली, और उनतालीस पोस्टें किसकी हैं, ओबीसी की हैं। ईडब्ल्यूएस की कौन सी हैं, तो चौदह हैं और एससी की इक्कीस हैं, एसटी की कितनी है, ग्यारह है, टोटल मिला के एक सौ तैंतालीस हो गई। और अगर बात करें हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की तो सबसे ज़्यादा यूआर में है, अगर आप जनरल कैटेगरी में पाँच सौ बत्तीस पोस्ट है, ऑल इंडिया है, और तीन सौ पचपन पोस्टें कितनी हैं, तीन सौ पचपन पोस्टें जो हैं वो ओबीसी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए एक सौ बत्तीस पोस्टें हैं, एक सौ सत्ता, एक सौ सत्तानवे पोस्टें एससी के लिए, निन्यानवे पोस्टें जो है एसटी के लिए, टोटल मिलाकर तेरह सौ पंद्रह पोस्टें यहाँ पे हो गई। अगर हम बात करें फिजिकल की तो फिजिकल इसमें क्या है, तो यहाँ पे अगर आप ओबीसी कैटेगरी के हैं, एससी, ओबीसी कैटेगरी के, एससी कैटेगरी के, जनरल के हैं, तो यहाँ पे आपकी जो हाइट होनी चाहिए वो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। और जो है आपका एसटी कैटेगरी है तो वहाँ पे साढ़े बासठ दशमलव पाँच होनी चाहिए, सब मतलब साढ़े बासठ की जो है आपकी हाइट होनी चाहिए। अदर कैटेगरी जो है अगर फीमेल की है तो फीमेल में है एक सौ पचपन सेंटीमीटर है, अगर एसटी है तो एक सौ पचास सेंटीमीटर ओनली है। और अगर हम बात करें चेस्ट की तो चेस्ट सतहत्तर से बयासी है, किसके लिए है, ये ओबीसी, एससी और जनरल वालों के लिए है, और सतहत्तर दशमलव इक्यासी चेस्ट किसका होना चाहिए, एस जो है एसटी का होना चाहिए, है ना। तो अब बात करते हैं कि यहाँ से आप अप्लाई करके फॉर्म भर सकते हो। अब यहाँ पे हम डायरेक्टली आपको नोटिफिकेशंस डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट नोटिफिकेशन पे पहुँचेंगे। तो यहाँ पे नोटिफिकेशंस आप देख सकते हैं कि नोटिफिकेशंस हमारा खुल के ओपन हो गया, ठीक। अब नोटिफिकेशंस में हमको क्या दिखाना है, आपको दिखाना है कि कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं और कैसे इसकी तैयारी करनी है, तो कौन-कौन से सब्जेक्ट में कितने कितने मार्क्स हमें गेन करने हैं, ये सारी चीज़ें आपको दिखा रही हैं। हाँ, देख सकते हैं ये जो नोटिफिकेशंस है यानी कि ये ग्यारह पेज नंबर पे आप देख सकते हैं हमारा पेज नंबर कौन सा है, ग्यारह है। जो नोटिफिकेशन अभी हमने डाउनलोड किया है उसमें ग्यारह नंबर पेज नंबर पे आप देख लीजिएगा डाउनलोड करने के बाद, ठीक। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो है आपका ये पेपर होगा, ये जो सीबीटी होगा, सीबीटी का मतलब होता है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, इसको क्या बोलते हैं, सीबीटी, सीबीटी तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट इसको बोलते हैं, ठीक। यहाँ पे देखिए कितने सेक्शंस यहाँ पे डी सेक्शंस दिए हुए हैं। डी सेक्शंस में सबसे पहले सब्जेक्ट की बात करें तो हिंदी लैंग्वेज है और इंग्लिश लैंग्वेज। अगर आप हिंदी लैंग्वेज देना चाहते हैं तो हिंदी लैंग्वेज दे सकते हैं, इंग्लिश लैंग्वेज देना चाहें तो इंग्लिश लैंग्वेज भी दे सकते हैं। तो इंग्लिश लैंग्वेज या हिंदी लैंग्वेज के टोटल जो आपके क्वेश्चंस होंगे वो 25 क्वेश्चंस होंगे, 25 क्वेश्चन होंगे और 25 क्वेश्चंस में आपके 25 मार्क्स के होंगे, 25 क्वेश्चंस 25 मार्क्स। उसके बाद जनरल एप्टीट्यूड के जो क्वेश्चंस होंगे वो 25 के होंगे और 25 मार्क्स से होंगे। उसके बाद आपका जो जनरल इंटेलिजेंस होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, रीजनिंग बोलते हैं। रीजनिंग के आपके कितने क्वेश्चन होंगे, 25 क्वेश्चन होंगे और मार्क्स कितने होंगे, 25 मार्क्स के ही भी होंगे। इसके बाद आपका क्या होता है, ये जो आपका है मैथ है, ये क्या है, मैथ है, मात्रात्मक एप्टीट्यूड जो होता है आपका, उसको हम क्या बोलते हैं, मैथ्स के क्वेश्चंस इसमें आएंगे। और मैथ के क्वेश्चन टोटल कितने होंगे, 25 क्वेश्चन होंगे। कुल मिला के आपका जो एग्जाम होगा वो आपका 90 मिनट में होगा और टोटल मार्क्स कितने होंगे, मैक्सिमम मार्क्स आपके होंगे हंड्रेड। तो सौ नंबर का पेपर होगा और आपको नब्बे मिनट दिया जाएगा। अब बात करें क्या माइनस मार्किंग्स में है या फिर नहीं है, तो इसमें बिल्कुल माइनस मार्किंग है। देयर, यहाँ पे लिखा हुआ है there will be negative marking of point two five, है ना, इसका मतलब वन बाई फोर की माइनस मार्किंग यहाँ पे लगेगी। कितनी की माइनस मार्किंग लगेगी, वन बाई फोर की माइनस मार्किंग लगने वाली है। तो चलिए आगे देखते हैं। तो अब इसके बाद आप देखते हैं कि इसमें हम टाइपिंग स्किल, हाँ यहाँ पे देखिए स्किल की बात करते हैं ना, तो स्किल की इसमें बात करते हैं तो क्या है इसमें, वो अगर आप कौन से हैं, अगर आप स्टेनो की बात करते हैं तो देखिए 10 मिनट में आपको 80 वर्ड पर मिनट जो है आपको टाइप करना है और 10 मिनट आपका ड्यूरेशन रहेगा, 10 मिनट ड्यूरेशन रहेगा, 80 वर्ड जो है पर मिनट आपको टाइप करना है, ये यहाँ पे कहने का मतलब ये है, ठीक। उसके बाद कह रहा है कि इंग्लिश की जो टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए वो 35 होनी चाहिए, यहाँ पे देख सकते हैं 25 35 की स्पीड होनी चाहिए, या फिर आपकी जो वर्ड वो है आपकी हिंदी टाइपिंग है वो जो है मिनिमम आपकी 30 वर्ड होनी चाहिए, हाँ 30 वर्ड आपको होनी चाहिए। तो अगर आप हाँ देख सकते हैं अब हिंदी Typing TEST जो है आपकी यहाँ पे देख सकते हैं कौन कौन उस पर फॉन्ट पे ले सकते हैं, ठीक। यहाँ पे Remington Gail layout with Mangal font पे आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइप करना है। यहाँ पे सीधा सीधा दिया हुआ है हिंदी में आपको किस फॉन्ट में टाइप करना होगा, ठीक। उसके बाद हम बात करते हैं आगे CRPF ASI HC typing कैसे तैयार करें, इसके बारे में हम आपको विधिवत बताने वाले हैं। अगर आपने टाइपिंग अभी तक स्टार्ट भी नहीं किया है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, अभी भी आपके पास समय है। अभी अगर हम हमारे चैनल से आप जुड़ते हैं तो आपको हम फ्री में टाइपिंग की स्पीड जो है करवाने वाले हैं। और टाइपिंग की जो स्पीड होगी वो हिंदी और इंग्लिश दोनों की क्लासेस चलेंगी। अगर आप हिंदी की टाइपिंग करना चाहते हैं तो हिंदी की कर सकते हैं, इंग्लिश की करना चाहते हैं तो इंग्लिश की टाइपिंग की स्पीड आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो जीरो लेवल से हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले। और ये वीडियोस हमारी जो है अब इसके बाद अपलोड होने वाली है, इसलिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। अगर आपको वीडियोस अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। अगर आपकी टाइपिंग स्पीड कितनी है आप हमारे चैनल पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। अगर आपकी स्पीड बिल्कुल जीरो है तो कोई भी प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। हम आपको विधिवत एक एक स्टेप बाय स्टेप कैसे टाइपिंग की तैयारी करते हैं और कैसे स्पीड बढ़ाते हैं सारी डिटेल्स में बात कर, करेंगे, और वो भी विदाउट फीस के, बिना किसी फीस के हम बिल्कुल आपको निःशुल्क बताने वाले हैं सारी चीज़ें। जो भी आपको डाउट हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या फिर हमारा व्हाट्सअप नंबर है अट्ठासी अट्ठावन तेरह सत्तानबे चौरानबे, ये हमारा जो है व्हाट्सअप नंबर है। इसको हम लास्ट में इसलिए देते हैं ताकि आप जो है जो बच्चे पूरी वीडियोस देखेंगे उन्हीं को ये नंबर हमारा व्हाट्सअप मिलेगा, बाकी किसी को व्हाट्सअप नंबर नहीं मिलेगा। तो एक बार फिर से बता देते हैं, अट्ठासी अट्ठावन तेरह सत्तानबे चौरानबे ये व्हाट्सअप नंबर हमारा होगा। अगर आपको किसी भी उसमें डाउट है तो आप हमारे कमेंट जो है मोबाइल फ़ोन पे, अगर आपको बहुत ज़्यादा डाउट है तो व्हाट्सअप पे आप कमेंट कर सकते हैं। उसके लिए हम एक ग्रुप भी क्रिएट कर देंगे। Thank you for watching, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।